Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगी बिहार पुलिस का जो Physical में हम लोग का क्या-क्या होता है उसके बारे में डिस्कस करूंगी, और रनिंग में अगर हम लोग कितने देर में अगर हम लोग रनिंग कंप्लीट कर रहे हैं तो हम लोग को कितना मार्क्स मिलेगा, क्योंकि हम लोग का जो मेरिट बनता है उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट रोल होता है रनिंग का ही, क्योंकि ये 50 मार्क्स का होता है।
आखिर सामान्य ज्ञान एनसीईआरटी पर आधारित है। आप बहुत लोग इस बुक को ऑलरेडी जानते हैं, बहुत लोगों के पास ये होगी भी, सबको पता है कि ये बहुत अच्छी बुक है। लगातार कई वर्षों से ये बुक आ रही है और कंटेंट में दिखाता हूँ। सबसे पहले भारतीय इतिहास, ये देखिए कितने सारे टॉपिक्स में इसको तोड़ा गया है। इसी तरीके से आपका भूगोल, उसके बाद अर्थव्यवस्था और तथा सामान्य विज्ञान तथा कृषि एवं पशुपालन भी अलग से टॉपिक है, और विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, कंप्यूटर भी इस बुक में आपको मिल जाएगा। मतलब एक कंप्लीट बुक है हर एक एग्जाम में, चाहे वो आपका एसआई हो या बिहार पुलिस कॉन्स्टेबल हो, ये कितने अच्छे से चार्ट के फॉर्म में ये चीज़ें बता रखी है। हर चीज़ों को टेबल के फॉर्म में दे रखा है, जिससे कि आपको बहुत ही अच्छे से चीज़ों को आपको फिर से एक नया नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है। आप ये देख सकते हैं, ये डॉट दे रखा है। इस डॉट का मतलब है कि भाई ये प्रश्न किसी न किसी बिहार एसआई या बिहार कांस्टेबल में पूछे गए हैं। डायग्राम भी कितने अच्छे से प्रॉपर तरीके से बनाया हुआ है। और आप देख सकते हैं कि ये बुक सिर्फ हिंदी में नहीं, इंग्लिश मीडियम में भी सेम अवेलेबल है। और सबसे बेस्ट क्या है कि सिर्फ और सिर्फ एक सौ सत्तर, एक सौ अस्सी रुपये में मार्केट में मिल जाएगी।
अगर आप लोगों ने मेरा Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से जाकर Telegram चैनल ज्वाइन कर लें। तो देखिए, हम लोग का जो सबसे पहले क्या होता है, रनिंग का बात करें, अगर Physical का बात करें तो Physical में हम लोग का क्या होता है, सबसे पहला तो एक रनिंग होता है। नेक्स्ट हम लोग का होता है गोला फेंक। नेक्स्ट हम लोग का होता है हाई जंप, और बॉयज लोग के लिए एक होता है चेस्ट। तो रनिंग हो गया 50 मार्क्स का, और ये तीन मिला के हम लोग का होता है 50 मार्क्स का, और इसी पर हम लोग का मेरिट बनता है। तो यहाँ पर मेल कैंडिडेट का बात करें तो यहाँ पर मेल कैंडिडेट को कितने मार्क्स का Physical रनिंग होगा, 50 अंक का। और बात करें तो उनको अगर दौड़ना है तो एक मील दौड़ना है, यानी कि 1.6 किलोमीटर उनको दौड़ना है, वो भी अधिकतम 6 मिनट में, यानी कि मैक्सिमम उनको 6 मिनट में के अंदर उनको 1.6 किलोमीटर रनिंग करना रहता है। और जो इससे ज़्यादा टाइम ले लेते हैं वो डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं। तो जो भी कैंडिडेट 5 मिनट से कम में अगर रनिंग कंप्लीट कर लेते हैं तो उनको 50 अंक दिए जाते हैं इसके। और जो कैंडिडेट 5 मिनट से थोड़ा अधिक समय ले लेते हैं, यानी कि 5 मिनट और 5 मिनट 20 सेकंड के अंदर अगर अपना रनिंग कंप्लीट कर लेते हैं तो उनको 40 अंक दिया जाता है। और नेक्स्ट 5 मिनट 20 सेकंड से अगर ऊपर जो कैंडिडेट टाइम ले रहे हैं और 5 मिनट 40 सेकंड के अंदर अपना रनिंग कंप्लीट कर रहे हैं उनको 30 अंक दिया जाता है।
और जो कैंडिडेट पाँच मिनट चालीस सेकंड से लेकर छः मिनट तक का टाइम लेते हैं उनको बीस अंक दिया जाता है। और जो छः मिनट से अधिक टाइम ले लेंगे उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। तो ये बात तो हुआ किसके लिए, मेल कैंडिडेट के लिए। यानी कि मेल कैंडिडेट अगर इतने टाइम के अंदर अपना रनिंग कंप्लीट कर रहे हैं तो उनको इतना मार्क्स दिया जाएगा। वहीं अगर बात करें फीमेल कैंडिडेट का, तो फीमेल कैंडिडेट को एक किलोमीटर रनिंग करना रहता है पाँच मिनट के अंदर। अगर वो एक किलोमीटर चार मिनट से कम समय में अपना कंप्लीट कर रहे हैं तो उनको फिफ्टी मार्क्स दिया जाएगा। वहीं अगर वो चार मिनट चार से लेकर चार मिनट बीस सेकंड का टाइम लेते हैं तो उनको चालीस अंक दिया जाएगा। और जो कैंडिडेट चार मिनट बीस सेकंड से चार मिनट चालीस सेकंड का टाइम लेंगे उनको तीस अंक दिया जाएगा। और जो कैंडिडेट चार मिनट चालीस सेकंड से पाँच मिनट का टाइम लेंगे उनको ट्वेंटी अंक दिया जाएगा। क्योंकि इसमें बहुत लोगों को कंफ्यूजन रहता है कि कितने देर में हम लोग अपना रनिंग कंप्लीट करेंगे तो कितना मार्क्स हम लोग को दिया जाएगा। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको ये बताने का कोशिश की हूँ कि अगर आप कितने टाइम के अंदर आप लोग अपना रनिंग कंप्लीट करते हैं तो आप लोग को कितने मार्क्स उसके बदले दिए जाएंगे। तो यहाँ पे ये कन्फ्यूजन आप लोग का दूर हो गया होगा कि आप लोग कितने टाइम में अपना रनिंग कंप्लीट करेंगे तो आप लोग को कितना मार्क्स दिया जाएगा। और कल के वीडियो में मैं आपको गोला फेंक, हाई जंप और चेस्ट से रिलेटेड टॉपिक को डिस्कस करूंगी। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.